बड़ी खबर इस वक्त धनबाद से आ रही, जहां दिन दहाड़े रिकवरी एजेंट उपेंद्र सिंह की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। सरायढेला थाना क्षेत्र के पीके राय कॉलेज के पास बाइक सवार अपराधियों ने गोली मारी, जिसके बाद आनन फानन में एसएनएमएमसीएच ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उपेंद्र सिंह को मृत घोषित कर दिया। बताया जा रहा है कि कुछ वर्ष पूर्व भी उपेंद्र पर फायरिंग हुई थी। रिश्तेदारों से भी उपेंद्र सिंह की अदावत की बात कही जा रही है। फिलहाल सरायढेला पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई है। पीके राय कॉलेज के पास अपराधियों ने गोली मारी है। पुलिस प्रशासन का खौफ नहीं। कुछ साल पहले भी उपेंद्र पर फायरिंग हुई थी और इस बार की फायरिंग जानलेवा साबित हुई। उपेंद्र की इस घटना में मौत हो गई है। रिश्तेदारों से भी उपेंद्र की अदावत की बात सामने आ रही है। रिकवरी एजेंट थे उपेंद्र सिंह, जिनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई है। बताया जा रहा है कि बाइक पर सवार पहुंचे थे अपराधी, जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया है और सरायढेला थाना क्षेत्र के पीके राय कॉलेज के पास बाइक पर सवार अपराधियों ने गोली मार दी रिकवरी एजेंट उपेंद्र सिंह को, जिससे उनकी मौत हो गई है। पीके राय कॉलेज के पास ही बाइक सवार अपराधियों ने इस घटना को अंजाम दिया। आनन फानन में एसएनएमएमसीएच ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उपेंद्र सिंह को मृत घोषित कर दिया है। बताया जा रहा है कि कुछ साल पहले भी इन पर फायरिंग हुई थी। रिश्तेदारों से भी उपेंद्र सिंह के खटास की बात सामने आ रही है। रिश्तेदारों से भी उनकी अदावत थी। फिलहाल सरायढेला पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है।
कोयलांचल धनबाद में अपराधियों का मनोबल सर चढ़कर बोल रहा है। एक बार फिर से एक बड़ी वारदात हुई है और अहले सुबह रिकवरी एजेंट उपेंद्र सिंह की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। सबसे पहले घटना से पहले की बात आपको बता दें कि वो अपने बेटे को पीके राय कॉलेज में छोड़ने के लिए गए हुए थे, बाइक से गए हुए थे। इसी बीच जब वो गार्ड से बाहर निकलकर बात कर रहे थे, इसी दौरान दो बाइक सवार अपराधी घटनास्थल पर पहुंचे और उन्होंने गोली दाग दी और वो फरार हो गए। सभी दोनों अपराधी नकाबपोश थे। घटना के बाद उनके उन्हें पीएमसीएच लाया गया, एसएनएमसीएच लाया गया, जहां पर चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया, लेकिन परिजनों को इससे संतुष्टि नहीं हुई। परिजन निजी अस्पताल लेकर गए, वहां भी चिकित्सकों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया और अभी जो उनका शव है उसे पोस्टमार्टम हाउस में लाया गया है और पोस्टमार्टम की जो प्रक्रिया है वो चल रही है। अभी तक परिजनों की तरफ से कोई इस तरह का बयान नहीं आया है जिससे कि घटना की जो सुई है या हत्या की जो सुई है किस तरफ है वो अभी स्पष्ट नहीं हो पाई है। लेकिन जिस तरह से एफआईआर होगी और परिवार के लोग जो आरोप लगाएंगे उसके हिसाब से पुलिस आगे की छानबीन शुरू करेगी और तब जाकर पता चल पाएगा कि पूरे घटना में किन लोगों का हाथ है। इसके अलावा पुलिस अपना जो अनुसंधान है वो शुरू कर चुकी है और पूरे घटना में पुलिस ने बेहतर जांच की बात कही है। बहरहाल देखना होगा कि पुलिस पूरे मामले में कब तक खुलासा कर पाती है। सहयोगी मुन्ना के साथ राजकुमार जायसवाल, न्यूज़ 22 स्कोप, धनबाद।